कुत्ते को घी हजम नहीं होता। दोस्तों, इंसानों के बीच एक कहावत काफ़ी लोकप्रिय है कि कुत्तों को घी हजम नहीं होता। इंसानों में इसका मतलब ये होता है कि एक बेकार आदमी को भी अच्छा अवसर प्राप्त हो तो वह उसके लिए लाभकारी नहीं होता। लेकिन यहाँ अपना प्रश्न यह है कि क्या सचमुच कुत्तों को घी हजम नहीं होता? तो आप जानते हो तो यार कमेंट में ज़रूर बताना, वीडियो को पॉज करके, और नहीं जानते तो वीडियो को देखते रहिए। चलिए जानते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं, let's begin. Biology के अनुसार कुत्ता एक सर्वाहारी जानवर है और एक स्तनपायी जीव भी है। यह कैनिडेई फैमिली का सदस्य है, जिसमें भेड़िया, शियार आदि आते हैं। जेनेटिक रूप से कुत्ते भेड़ियों से बहुत अधिक समानता रखते हैं। कुत्ते का वैज्ञानिक नाम कैनिस ल्यूपस फैमिलियरिस है, जबकि भेड़िए का वैज्ञानिक नाम कैनिस ल्यूपस है। कुत्ते के काटने या चाटने से क्या होता है? पालतू जानवर के रूप में यह मनुष्य के सबसे अच्छे दोस्त होते हैं, परंतु दोस्त होने के साथ इनसे सावधानी रखना भी बहुत आवश्यक है। कुत्ते का काटना या चाटना दोनों ही खतरनाक होता है। कुत्ते के काटने से रेबीज़ होता है, जो कि न्यूरॉन सिस्टम को प्रभावित करता है, जबकि चाटने से सेप्टिसीमिया हो जाता है। अब दोस्तों, सेप्टिसीमिया के बारे में नहीं बताऊंगा, आप गूगल पे सर्च करके पढ़ सकते हैं, गूगल महान है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो को लेकर। इनमें देखने, सुनने, सूंघने, चखने और छूकर पहचानने की अद्भुत क्षमता पाई जाती है। और सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि ये भी कहा जाता है कि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र तक को देख सकते हैं यह जानवर। अब इंफ्रासोनिक तरंगें जो हमारी श्रवण क्षमता से बहुत नीचे होती हैं, कुत्तों को सुनाई दे जाती हैं। इंफ्रासोनिक वेव जो कि हम सुन नहीं सकते, लेकिन वो सुनने की क्षमता हमारे से बहुत नीचे होती है, जो कि कुत्तों को तुरंत सुनाई दे जाती है। तो ये थे इसके चौंकाने वाले फैक्ट। तो चलिए जानते हैं कि कुत्तों को घी हजम क्यों नहीं होता। यह कहावत तो हम सभी ने सुनी है कि कुत्तों को घी हजम नहीं होता, लेकिन यह सिर्फ एक कहावत ही नहीं है, बल्कि सीधा संबंध कुत्ते के पाचन तंत्र से है। कुत्ते के पाचन तंत्र में फैट का पाचन करने वाला एंजाइम यानी कि lipase बहुत कम मात्रा में रिलीज होता है।
इस कारण इसे घी या दूध से बने हुए डेयरी उत्पाद हजम नहीं होते। lipase यानी कि अग्नाशय pancreas में उपस्थित एक एंजाइम है जो कि फैट का पाचन करता है। यदि गलती से कभी कुत्ते को घी या दूध जैसी चीज़ें खिला भी दी जाती हैं तो उसे फैट के अधिक बहाव के कारण पैंक्रियाटाइटिस हो जाता है और उसकी मृत्यु भी हो सकती है। यदि कभी-कभी थोड़ी मात्रा में दूध दही से बनी चीज़ें कुत्ते को दी जाएं तो कभी-कभी तो हजम कर लेता है, लेकिन हमेशा नहीं। तो यदि आपका कोई पेट है और वो कुत्ता है तो उसको दूध या दही से जुड़ी हुई चीज़ें कम दीजिएगा। जब ज़रूरत हो, जब मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन लेकर ही उसको दिया जाना चाहिए। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much. देखते रहिए abid tech और मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you very much and keep sharing, keep loving. तब तक के लिए सायोनारा एंड बाय।